तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज वाली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके एंड्रॉइड से जुड़ी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन पर। दोस्तों, अगर आप किसी भी कंपनी का कोई भी मोबाइल यूज करते हैं, अगर आपके Mobile network आपको देखने को नहीं मिलते हैं, जिस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर हमें अपने Mobile network देखने को मिल जाते हैं, तो काफ़ी लोगों को यहाँ पर यह प्रॉब्लम फेस होती है, उनके नेटवर्क ही यहाँ पर नहीं आते हैं और जैसे ही वो किसी बंदे को कॉल करते हैं तो उनकी कॉल ऑटोमेटिकली कट हो जाती है और वहाँ पर आपको देखने को मिलता है Mobile network Not Available. अगर दोस्तों इस तरह की प्रॉब्लम फेस करते हैं, इस तरह का एरर आपको देखने को मिलता है, तो इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए इस वीडियो के अंदर मैं आपको तीन से चार मेथड बताने वाला हूँ, जिनको अगर आप फॉलो करोगे तो हंड्रेड एंड वन परसेंट जो आपकी प्रॉब्लम है इसका सोल्यूशन होने वाला है। लेकिन गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वही हर बार की तरह आपसे एक छोटी सी गुजारिश जरूर करूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ और आपको बताते हैं किस तरह आप इस प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट कर सकते हैं। आपको सबसे पहले एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। कई बार दोस्तों क्या होता है कि रीस्टार्ट करने मात्र से आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाता है। अगर दोस्तों उसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता है, इस बार आपको अपने नोटिफिकेशन बार को नीचे की तरफ स्क्रॉल करना होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है एरोप्लेन मोड, जिसको हम फ्लाइट मोड भी बोलते हैं। इसको हमें एक बार इनेबल करने के बाद डिसेबल कर देना है। कुछ सेकंड्स का वेट करना है तो हमारे नेटवर्क्स अगर दोबारा से आ जाते हैं तो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर यहाँ से भी हमारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता है तब गाइज हमें यहाँ से अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। हमें नीचे की तरफ हल्का सा स्क्रॉल करना है, कनेक्शन एंड शेयरिंग वाला ऑप्शन दिखेगा, हमें इस पर क्लिक करना है। नीचे की तरफ हल्का सा स्क्रॉल करना है, reset wifi mobile network and Bluetooth वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। नीचे से रीसेट सेटिंग पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ से भी हमारे नेटवर्क रीसेट हो जाते हैं। अगर दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर ये सेटिंग नहीं दी हुई है तो गाइज आपको एक स्टेप बैक आने के बाद SIM card and mobile networks वाला ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आप सैमसंग कंपनी का फ़ोन यूज करते हैं तो वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा कनेक्शंस, तो आपको कनेक्शंस पर क्लिक करना होगा। फिर आपको जो भी सिम आप यहाँ पर यूज करते हैं आपको इस पर टैप कर देना है। यहाँ पर आपको ऊपर एक्सेस पॉइंट नेम वाला ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। नीचे से इसको भी आपको रीसेट कर देना है। फिर आपको बैक आना है, प्रीफेड नेटवर्क टाइप पर क्लिक करना है। यहाँ से दोस्तों आपको फाइव जी सेलेक्ट करना है। फिर आपको यहाँ से बैक आना है, Mobile network पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको ऑटोमेटिकली नेटवर्क को सिलेक्ट कर लेना है। अगर यहाँ से ऑटोमेटिकली सिलेक्ट नेटवर्क से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप यहाँ इस पर क्लिक करिएगा और यहाँ से नेक्स्ट प्रेस करिएगा, ओके प्रेस करिएगा। तो उसके बाद जो आपको मैनुअली नेटवर्क सेलेक्ट करना होगा और आपके एरिया के आसपास जितने भी नेटवर्क अवेलेबल होंगे वो आपके सामने आ जाएंगे, आप उनको सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर दोस्तों आपको बैक आने के बाद यूज वोल्टी वाला एक ऑप्शन दिखेगा, आपको इसको इनेबल करना है क्योंकि गाइस इससे जो हमारी वॉइस क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी रहती है। फिर हमें यहाँ से बैक आना है। बैक आ जाने के बाद दोस्तों हमें दोबारा से चेक करना है कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं, हमारे नेटवर्क आ चुके हैं या नहीं।
अगर फिर भी हमारे नेटवर्क नहीं आते हैं तो हमें अपने डायलर को ओपन करना है। उसके बाद हमें यहाँ पर डायल करना होगा स्टार हैश जीरो सिक्स हैश। तो इस तरह से जो हमारे I M E I number है वो यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमें यही चेक करना है कि हमारे I am I number यहाँ पर आ रहे हैं या नहीं, क्योंकि गाइस कई बार हमारे I M E I number उड़ जाते हैं जिसकी वजह से हमारे ये नेटवर्क ऊपर शो नहीं होते हैं। अगर दोस्तों आपको यहाँ पर I M E I number देखने को नहीं मिलते हैं तो आपको अपने I M E I number को दोबारा से चढ़वाना होगा, सॉफ्टवेयर कराना होगा। अगर आपको देखने को मिलते हैं तो यहाँ से कंफर्म हो जाता है कि दोस्तों आपके I M E I number की वजह से कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका फ़ोन ठीक है। अब दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। ऊपर आपको अबाउट फ़ोन वाला ऑप्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपडेट देखनी है। अगर आपके फ़ोन पर कोई अपडेट आई हुई है तो आप उसको अपडेट कर लेना। इसके बाद भी काफ़ी लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, क्योंकि गाइज अगर आप लंबे समय तक अपने फ़ोन को अपडेट नहीं करते हैं तब भी आपको इस तरह की प्रॉब्लम फेस होती है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सेम बनी हुई है तो एक बार आप अपने सिम को अपने फ़ोन से निकाल सकते हैं और उसको दोबारा से क्लीन करने के बाद इंसर्ट करेंगे और दोबारा से आपको चेक करना होगा कि प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं, नेटवर्क आए है या नहीं। अगर फिर भी प्रॉब्लम सेम है तब गाइज आपको एक बार अपने उस सिम कार्ड को दूसरे मोबाइल के अंदर डालकर चेक कर लेना है। तो यहाँ से कंफर्म हो जाता है कि आपके फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम है या आपके सिम के अंदर प्रॉब्लम है। अगर सिम के अंदर प्रॉब्लम है तो आपको सिम प्रोवाइडर से कॉन्टैक्ट करना है। अगर आपके फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम है तो आपको सर्विस सेंटर जाना है, जहाँ से आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हंड्रेड एंड वन परसेंट हो जाता है। तो आज वाली इस वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, love you all, take care.